नमस्कार दोस्तों आदी एस्ट्रोजिकल सर्विसेज चैनल पे आपका बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों जब भी कोई मंत्र का जाप किया जाता है तो अक्सर लोग पूछते हैं के सर एक सो आठ बार ही क्यों जाप किया जाता है। तो इसका जो उत्तर था वो मेरे पास पहले नहीं था। लेकिन काफी रिसर्च के बाद एक महान वेक्ती का वीडियो देखने के बाद मुझी ये जानकारी मिली के कोई भी मंत्र का एक सो आठ बार जाप क्यों किया जाता है। वो महान वेक्ती कोई और नहीं वो महान वेक्ती है सदगुरु जी। उन्होंने इतना अच्छा explanation दिया कि मैं जैसे जैसे आपको इसका कारण बताऊंगा आप हैरान हो जाएंगे। दोस्तो सूर्य का जो डायमिटर है मतलब जो व्यास है सूर्य का डायमिटर को अगर 108 से गुना किया जाए मल्टिप्लाई किया जाए तो जो डिस्टेंस निकल के आता है वो डिस्टेंस होता है सूर्य और धर्ती का उसी प्रकार से चंद्र का जो डायमिटर है जो व्यास है चंद्रमा का उस डायमिटर को अगर 108 से मल्टिप्लाई किया जाए तो वो डिस्टेंस होता है चंद्रमा स से धर्ती का इसके साथ हमारे ब्रह्म्हान को बारा भागों में भाग किया गया है और हर भाग को एक-एक राशी का नाम दिया गया है एक-एक राशी को तीस डिग्री करके भाग किया गया है और हमारे जोती शास्त्र में नौ ग्रहों का उलेख है तो बारा राशी में जो नौ ग्रह है वो नौ ग्रह बारा राशी में भ्रमन करते हैं मतलब बारा राशी से गुजरती है तो दोस्तो अगर बारा राशी के साथ नौ ग्रह का माल्टिपलाई करें तो भी रेजल्ट निकलता है एक-सो-आठ तो दोस्तो कोई भी मंत्र एक-सो-आठ बार जाप करने का तिन रिजन मैंने आपको दे दिया जो की मुझे खुद सद गुरू जी के वीडियो देखने से पता चला था एक ये है मैं फिर से आपको दोहरा देता हूँ पहला है सूरे का जो व्यास है उसको अगर 108 से मल्टिपलाई किया जाए जो डिस्टेंस निकलता है वो है सूरे से धर्ति का डिस्टेंस दूसरा रिजन चंद्रमा का जो व्य जो डायमिटर है उसको अगर 108 से मल्टिपलाई किया जाए तो वो है चंद्रमा से धर्ति का डिस्टेंस दूसरा है हमारे जोती शास्त्र में 12 राशी का उल्लेख है और 9 ग्रह का उल्लेख है अगर आप 12 राशी को 9 ग्रह से मल्टिपलाई मतलब गुना करते है तो भी उसका रेजल्ट 108 ही निकलता है तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि मंत्र का 108 जाप के बारे में आपको जानकारी दे पाया अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज सब्सक्राइब जरूर का 10ल को सब्सक्राइब